जहां नमस्कार दोस्तों मैं आप सब का वहीं चीर परीचित दोस्त आज आप सब के सामने आया हूँ दोस्तों एक और नई और श्रधी ले करके जो की आपके लिए बहुत ही लाप्रद सावित होने वाली है दोस्तों सबसे पहले तो आप सभी को नमस्कार और हमारा चैनल आ रहे हैं आप इसके लिए शुक्रिया आएए आज हम एक नई और शदी लेके आए हैं आपके लिए जो कि चमतकारिक और शदी है दोस्तों जो कि एक चमतकारिक और शदी है दोस्तों शहद जिहां शहद के फायदे लाव एवंगुण शहद को प्राचिंकाल से हैं और शदी उपयोग में लाया जाता है ये माना जाता है कि लगबग 800 सालों से शहद हमारे खान पान का हिस्सा रहा है शुद्ध सहद एक ऐसा खाद पदार्त है जो कि लंबाई समय तक रखने के बावजूद भी खराब नहीं होता है मतलब शहद के सबसे बड़ी खोबी ये होते है दोस्तों कि अकर हम बहुत दिने तक उसे रख भी दें श्टोर भी कर दें तो ये खराब नहीं होता है और ये वैसे ही मीठा होता है और इसके क्या क्या फाइदे होते हैं हम आपको आज बताते हैं शहद यादाष्ट तेज तर्रार करता है यादाष्ट को बढ़ाता है शहद कमजोर तंत्री का तंत्र को ठीक करता है शहद काम शक्ति वर्धक माना गया है इसका सेवन पुरुशों में टेस्टो टेरोन हर्मोन और महिलाओं में एक्स्ट्रोजन हार्मोन बनाने की प्रक्रिया को तेज करता है जिसकी बदावलाद काम शक्ती बढ़ जाती है पुरुशों और औरतों की केलशियम, आइरन, मैगनीशियम, फासफोरस, पोटेशियम, सोडियम और जिंक आधी खनीज तत्तों पाए जाते हैं शहद में दोस्तों और इनका उपयोग आप सभी जानते हैं कि हमारी लाइफ में या हमारे मानो शरीर में क्या-क्या है मनुका शहद दुनिया का सबसे अच्छा शहद माना जाता है ऐसा इस शहद में पाये जाने वाले खास एंटी-बैक्टिरियल गुणों की वज़े से है यह शहद अस्ट्रेलिया और न्यूजिलेंड में पाया जाता है शहद का नियमित सेवन होई हुई शक्ती वापस लोटाता है और शरीर को सुंदर, स्फूर्तिवान, बल्वान, दिर्ग जीवी और सुडॉल बनाता है दोस्तों चुकि शहद एक हाइपरस्मोटिक एजेंट है इसलिए इसे गहाव पर लगाने से यह गहाव का तरल निकाल देता है उस अस्थान से बैक्टिरिया नश्ट करके शिग्र भरपाई करता है यानि कि आपको गहाव हुआ है तो उस पर आप शहद लगाते हैं तो इसमें गर्म नी होते हैं अगर आम लैंग्वेज में हम बोलें तो जिसकी बदौलत होता क्या है दोस्तों कि हमारी बोडी से यानि की हमारे घाव में से मवी निकल जाते हैं तो हमारा घाव जो होता है वह जल्दी ठीक हो जाता है घाव पर शहद सीधे लगाने की बजाए इससे पट्ट पानी में मिलाकर पीने से बैक्टिरिया दूर होती है और आराम मिलता है दोस्तों शुद्ध शहद आखों में लगाने पर जलन होती है परंतु चिपची पहट नहीं होती है यह उपाए नेत्रे जोती को बढ़ाता है तो इस प्रकार आज हमने देखा दोस्तों कि शहद खाने कि हमारे लाइफ में क्या क्या फायदा है वैसे गर्मियों में अगर हम शहद का सेवन करते हैं तो भी हमारे लिए सितलता परदान करता है यह शहद एक बहुत ही गुणकारी और शदी है दोस्तों इसका समुचीत और उचीत मातरा में सदुपयोग के रूप में हमें प्रयो कि जा यह रचीत में अगर्चीत में हमारे लिए जायए और शमप्रों करते हैं तोस्तों कि भी हमारे लिए वारे पर चानले खेव्ड़ कि टुछ और भी हमारे डिया खेव्ड़ीत में स्थ्यरूब